Hello friends and welcome to our channel. My name is Adarsh Krishna and you are watching Bright Academy channel. So guys, this video is for those students who are interested in management studies, business world, corporate houses को जो लीड करना चाहते हैं उनके लिए वीडियो है। तो बेसिकली उन स्टूडेंट्स के लिए वीडियो है जो एमबीए करना चाहते हैं, आपका post graduation diploma in management करना चाहते हैं या फिर BBA करना चाहते हैं, B.Com करना चाहते हैं, उनके बारे में ये वीडियो है। ओके, तो इस वीडियो में हम लोग स्पेसिफिकली डिस्कस करने वाला है आपका Kirloskar Institute of Advanced Management Studies जो आपका इंस्टीट्यूट है, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इनका आपका दो कैंपस है, आपका एक है Harihar में और दूसरा आपका है Pune में, ठीक है। तो दोनों कैंपस के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि जो कोर्सेज़ क्या क्या चलते हैं यहाँ पे, फ़ीस क्या है, एडमिशन कैसे लेना है, कैसे आपको डिस्काउंट में यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, उसके साथ ही प्लेसमेंट स्टैटिस्टिक्स क्या है, इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, कौन कौन सी कंपनीज आती है, कैंपस लाइफ कैसा है, हॉस्टल लाइफ कैसा है, अगल बगल घूमने के जगह कैसे है यहाँ पे, ठीक है, जो इनके कैंपस के अराउंड है, उसके बारे में इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम लोग थोड़ा बैकग्राउंड जान लेते हैं, थोड़ा हिस्ट्री जान लेते हैं कि इस इंस्टीट्यूट का आपका हिस्ट्री क्या है। तो आप सभी अपने स्क्रीन पे अभी आप एक इमेज देख रहे होंगे और मैं गेस कर सकता हूँ आप में से सभी लोग ने कभी ना कभी इस इमेज को या फिर इस मशीन को ज़रूर देखा होगा। तो आप पहचान रहे होंगे कि आपका kirloskar का जनरेटर है, ठीक है। इसका जो मैन्युफैक्चरर है वो है Kirloskar ग्रुप ऑफ कंपनीज़। इनके जो फाउंडर थे वो थे लक्ष्मण राव Kirloskar, ओके। तो इनका जो कंपनी है Kirloskar ग्रुप ऑफ कंपनीज़, वही इस इंस्टीट्यूट को रन करता है, आपका Kirloskar Institute of Advanced Management Studies. तो जो इनके बेटे थे आपके लक्ष्मण राव Kirloskar के, मिस्टर शांतनु राव, उन्होंने 1991 में आपका कर्नाटका के Harihar में 1991 में इंस्टीट्यूट स्टार्ट किया था आपका, जिसका शॉर्ट में आप बोल सकते हो KIAMS, ठीक है। तो इस इंस्टीट्यूट का स्टार्टअप आपका जो स्टार्ट था वो मिस्टर शांतनु राव ने किया था। बाद में देखा गया कि जो ग्रेजुएट्स हैं इसके, मीन्स इसके जो पोस्ट ग्रेजुएट्स हैं, ओके, स्टूडेंट्स है, एलुमनी है, वो अपने करियर में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। कोई कंपनी को लीड कर रहा है, बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउसेज को लीड कर रहा है, किसी ने खुद की कंपनी बना ली है, कोई बैंक का वाइस प्रेसिडेंट है, ठीक है। तो इस इंस्टीट्यूट के सक्सेस के बाद इन्हें लगा कि जो KIAMS है इसको एक्सपैंड करना चाहिए, इसीलिए 2010 में इन्होंने Pune में अपना ब्रांच, नया ब्रांच आपका ओपन किया, ठीक है, KIAMS, Kirloskar Institute of Advanced Management Studies. तो इनके जो दोनों कैंपसेस आप देख सकते हो, यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपका Harihar का कैंपस है जो कि कर्नाटका में है और राइट साइड में Pune का कैंपस है जो आपके महाराष्ट्र में है। तो यहाँ पे दोनों में जो आपका PGDM का कोर्स चलता है, post graduation diploma in management, ये दोनों आपके AICTE से अप्रूव्ड हैं, तो कोई भी टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। दोनों कोर्सेज आपके यहाँ पे AICTE से अप्रूव्ड हैं। इसके बाद बात करते हैं कि आपको जो KIAMS है इसको क्यों ज्वाइन करना चाहिए, Pune हो या फिर Harihar का कैंपस है, तो यहाँ पे आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए। तो जैसा कि आप नीचे देख सकते हो बुलेट पॉइंट्स में ऑलरेडी यहाँ पे मेंशनड है जो बिजनेस इंडिया आपका ऑर्गेनाइजेशन है, कंसिस्टेंटली इन्होंने ए प्लस प्लस रैंकिंग दी है, यानी कि इनका जो करिकुलम है आपका, जो कोर्स का टू इयर्स का PGDM का करिकुलम है वो काफ़ी अच्छा है, फैकल्टीज़ अच्छी है, इंडस्ट्री रिलेशनशिप अच्छा है, इंटर्नशिप अच्छा मिलता है, फिर लाइव प्रोजेक्ट्स भी यहाँ पे करवाए जाते हैं। ओके, इसके साथ ही कई सारे फेस्ट भी यहाँ पे इस इंस्टीट्यूट में ऑर्गेनाइज किए जाते हैं जो कि ऑलराउंड डेवलपमेंट में आपका मदद करता है जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ के। इसके साथ ही आप देख सकते हो जो इनका द वीक मैगजीन है, इनका नेम जो द वीक मैगजीन है उसमें आपको सेवनटीन्थ रैंक मिला है इनको। बिजनेस वर्ल्ड के मैगजीन में आपको फोर्टी थर्ड रैंक मिला among top private B schools. फिर आउटलुक के मैगजीन ने इन्हें फोर्टी एट रैंकिंग दिया है। तो ये रैंकिंग देख के आपको पता चल गया होगा कि आपको इस इंस्टीट्यूट को क्यों ज्वाइन करना चाहिए या फिर क्यों नहीं ज्वाइन करना चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं कि इंस्टीट्यूट में कौन कौन से कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे B B A, B Com, P G D M four point O. तो आप जान लो कि स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने बीटेक किया हुआ है, ठीक है, बीटेक जो किए हुए हैं उनके लिए स्टूडेंट्स। ओके, नेक्स्ट आपका PGDM global program है, इनका फीस आपका 20 से 27 लाख है, लेकिन बाकी कोर्सेज का फीस इतना ज़्यादा नहीं है। जो ग्लोबल वाले प्रोग्राम है इसके फीस थोड़े ज़्यादा हैं। ओके, फिर आपका PGDM यहाँ पे नॉर्मल है, post graduation diploma in management under five specializations. आपका पांच स्पेशलाइजेशन में जैसे मार्केटिंग हो गया, ऑपरेशन हो गया, finance, human resource and business analytics. तो इन सारे डोमेन में आप स्पेशलाइजेशन के साथ PGDM के कोर्सेज यहाँ पे कर सकते हो। अब बात करते हैं कि जो PGDM का फीस है यहाँ पे वो कितना है। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो Harihar का कैंपस है, मीन्स Harihar में जो कर्नाटका में कैंपस है उसका टोटल फीस है ten lakh seventy five thousand. But आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको रुपीज़ टेन थाउजेंड एक्स्ट्रा लगेगा as a caution money, security money, जो कि आपको जब यहाँ पे आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, जब आपको डिग्री मिलेगी तो आपको रिफंड भी कर दिया जाएगा रुपीज़ टेन थाउजेंड। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा फीस स्ट्रक्चर का ब्रेकअप है, three lakh twenty five thousand, three lakh twenty five thousand first second year दोनों में ट्यूशन फ़ी है। फिर आपका अदर फीस है यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज़ के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर मेंटेनेंस के लिए पचास हज़ार पचास हज़ार दोनों साल। फिर आपको यहाँ पे हॉस्टल एंड मेस चार्जेस देने पड़ेंगे one lakh sixty five thousand and second year में वन लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड। फिर आपका एलुमनी मेंबरशिप फीस आपका यहाँ पे है फाइव थाउजेंड रुपीज़, और अगर सबका सम किया जाए तो आपका टोटल हो जाता है टेन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। ये आपका Harihar कैंपस का फीस है। उसके आ, साथ ही आप देख सकते हो यहाँ पे Pune कैंपस का आपका फीस का ब्रेकअप है सिमिलरली। ओके, तो आप देख सकते हो ट्यूशन फ़ी यहाँ भी सेम है, बट जो आपका other administrative and maintenance fees है उसमें थोड़ा यहाँ पे इंक्रीज़ है। फिर आपको हॉस्टल एंड मेंटेनेंस चार्जेस में भी थोड़ा इंक्रीज़ है, जिसके कारण Pune कैंपस का जो फीस है वो बढ़ जाता है। ओके, तो ये था आपका जो PGDM के कोर्सेज है उनके लिए फ़ीस। और जो आप BBA, B.Com, PGDM four point O, PGDM global, इन सारे के फीस यहाँ पे आप देख सकते हो मेंशनड है। BBA course का आपका फर्स्ट ईयर का फीस है टू पॉइंट टू लाख, यहाँ पे गलत मेंशन है, टू लैक्स नहीं two point two lakhs. Second year का टू लैक्स, थर्ड ईयर का टू लैक्स इंक्लूडिंग हॉस्टल। अगर आप हॉस्टल की फैसिलिटी अवेल करते हो तो ही आपको इतना फीस देना है, वरना अगर आप अवेल नहीं करते हो हॉस्टल फैसिलिटीज़ तो आपको थोड़ी कम फीस लगेगी, जो हॉस्टल की फ़ीस है वो नहीं लगेगी। अराउंड वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आपका हॉस्टल का फीस है पर ईयर। ओके, तो B.Com का भी सेम फीस है। फिर PGDM 4.0 का जो आपका फीस है वो है 15 लाख, ये सिर्फ बीटेक के स्टूडेंट्स के लिए है। तो ये जो PGDM 4.0 है PGDM से कैसे डिफरेंट है? तो बेसिकली PGDM 4.0 आपका बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री एक्सपोजर आपको प्रोवाइड करता है बीटेक के स्टूडेंट्स को, ठीक है। मीन्स अलग ही कोर्स, इसका जो करिकुलम है वो अलग डिज़ाइंड है। आपका जो नीचे यहाँ पे PGDM का कोर्स है वो सिर्फ इंजीनियर्स के लिए डिज़ाइन है, ओके। फिर आपका ग्लोबल का फीस है 20 से 27 लाख। अब बात करते हैं अगर आप यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए इंटरेस्टेड हो तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। सबसे पहले तो आप 10+2 पास होने चाहिए, उसके साथ आपको ग्रेजुएशन इंपॉर्टेंट है, 3 साल का या 4 साल का जितना का भी ग्रेजुएशन हो आपको ग्रेजुएशन इंपॉर्टेंट है कोई भी एक रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। और आपके जो एग्रीगेट मार्क्स हैं वो 50% से कम नहीं होना चाहिए अगर आप PGDM में एडमिशन लेना चाहते हो तो। अगर आप PGDM 4.0 जो इनका कोर्स है PGDM 4.0 इसमें एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको मार्क्स 60% से कम नहीं होना चाहिए, ओके, PGDM 4.0 के लिए। अब बात करते हैं कि एडमिशन लेने के लिए आपको अप्लाई कैसे करना है, हाउ टू अप्लाई। तो लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में एक दिया गया है, उसके थ्रू आप जाके आपको अप्लाई करना है, ओके। जो ये लिंक है इनके वेबसाइट में मिल जाएगा, बट अगर आप वेबसाइट के थ्रू जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको फिल करते हो तो आपको कॉस्ट पड़ेगा रुपीज़ थाउजेंड, बट हमारे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है इसके थ्रू अप्लाई करते हो तो आपको जो कॉस्ट पड़ेगा वो रुपीज़ फाइव हंड्रेड ही पड़ेगा। मीन्स 50% का आपका एप्लीकेशन फ़ी में डिस्काउंट है। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को ज़रूर से ज़रूर यूज़ करना। अब बात करते हैं क्या क्या आपको डिटेल्स यहाँ पे फिल करने पड़ेंगे एप्लीकेशन फॉर्म में। तो जो आपका XAT, MAT, CAT, ATMA, G MAT, C MAT, M H C E T, इन सारे एग्जाम्स में अगर आप अपीयर हो किसी में तो आपको अपीयर होना ही पड़ेगा, ठीक है। अगर आप इन सारे एग्जाम्स में अपीयर हुए तो सबका आपको स्कोर फिल करना पड़ेगा और उनका 35% वेटेज लिया जाएगा आपको मेरिट लिस्ट प्रिपेयर करने के लिए। उसके बाद फिर आपको ग्रुप डिस्कशन में बैठना पड़ेगा, उसका वेटेज आपका 15% है। पर्सनल इंटरव्यू का आपका वेटेज 15% है। फिर आपका जो टेंथ, ट्वेल्थ और डिग्री, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री, जो भी आपका लास्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसका मार्क्स लेके आपका 15% वेटेज लिया जाएगा। उसके बाद अगर आप sports and extra curricular activities में भी एक्टिव हो तो उसका 5% वेटेज लिया जाएगा। अगर आपने कभी ग्रेजुएशन के बाद जॉब किया है तो वर्क वर्क एक्सपीरियंस का भी आपको बेनिफिट है यहाँ पे, ठीक है। ध्यान रखना कि अगर आप ग्रेजुएशन के बाद कहीं पे जॉब करते हो तो आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है, क्योंकि उसका भी आपको 15% वेटेज आपको यहाँ पे मिलेगा, ओके। वर्क एक्सपीरियंस का भी वेटेज है। तो इन सारे क्राइटेरियाज को मिला के आपका मेरिट लिस्ट प्रिपेयर किया जाएगा। अगर आप मेरिट लिस्ट में क्वालिफाई कर जाते हो तो आपको ऑफर लेटर ईमेल किया जाएगा या फिर कैसे भी आपको डिफरेंट कम्युनिकेशन चैनल के थ्रू आपको बताया जाएगा या फिर आपको ऑफर लेटर दिया जाएगा, ओके, इस इंस्टीट्यूट में एडमिशन के लिए। कुछ स्पेशल गाइडलाइंस भी यहाँ पे आपके मेंशन है ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू के लिए। जैसे कि आप, आप देख सकते हो, group discussion extempore will be evaluated based on initiative, communication skill, content and behaviour. Personal interview will be assessed based on general awareness, subject awareness, personality and critical thinking. तो इन सारे पैरामीटर्स को आपको चेक किया जाएगा ग्रुप डिस्कशन और पर्सनल इंटरव्यू में, उसके हिसाब से आपको वेटेज में मार्क्स कैलकुलेट होगा, ओके।
बात करते हैं कि अगर आप यहाँ पे एडमिशन लेते हो तो आपको स्कॉलरशिप की अपॉर्चुनिटीज़ क्या क्या हैं, और अगर आप फाइनेंशियली एबल नहीं हो इस इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेने के लिए तो आप कैसे एडमिशन ले सकते हो लोन के थ्रू। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर आप जो भी यहाँ पे एग्जाम है CAT, XAT, C MAT, C MAT, MAT, उसमें अगर आप 95 परसेंटाइल से ऊपर लाते हो, 95 परसेंटाइल से ऊपर लाते हो तो आपको टोटल प्रोग्राम फ़ी में मीन्स दो साल का जो आपका फ़ीस है उसमें आपको एक लाख माफ़ कर दिया जाएगा, एक लाख का आपका स्कॉलरशिप है। ओके, वहीं अगर आप 90 टू 94 परसेंटाइल तक का मार्क्स लाते हो इन सारे एग्जाम्स में तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगा रुपीज़ सिक्सटी थाउजेंड का। ओके, अब बात करते हैं कि यह स्कॉलरशिप आपको मिलेगा कैसे। तो आपको ध्यान रखना है जो पूरा आपका कोर्स है वो सिक्स सेमेस्टर में है, तो फिफ्थ सेमेस्टर आपको ये सिक्स सेमेस्टर में मिलेगा। ये रिबेट जो आपको है सिक्स सेमेस्टर में मिलेगा, जो आपका फीस है उसी में से आपको मीन्स वेव कर दिया जाएगा आपको जो पैसा है। ओके, बट आपको क्या करना पड़ेगा, फाइव सेमेस्टर तक, फिफ्थ सेमेस्टर तक आपको सेवन पॉइंट टू जीरो का सी जी पी ए मेंटेन करना होगा। अगर आपका सी जी पी ए seven point two zero से नीचे चला जाता है तो आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा। अगर आप 90 टू 94 परसेंटाइल या फिर 95 परसेंटाइल से ऊपर भी मार्क्स लेते आते हो कैट मैट वाला एग्ज़ाम में। वहीं जो सिक्सटी थाउजेंड के स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हैं उनका जो मिनिमम सी जी पी ए रिक्वायरमेंट है वो है सिक्स पॉइंट फोर वन, यानी पाँच सेमेस्टर के बाद आपका जो मिनिमम सी जी पी ए होना चाहिए वो सिक्स पॉइंट फोर वन होना चाहिए। इसके नीचे आपका सी जी पी ए जाता है तो आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेंगे। बात करते हैं क्या क्या यहाँ पे एजुकेशन लोन्स के अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो एजुकेशन लोन्स के देखोगे तो आपका जो Kiams है, आपका kirloskar का जो इंस्टीट्यूट है उसने एस बी आई के साथ टाई अप किया हुआ है इनके विद्या लक्ष्मी स्कीम के साथ। तो जो आपको एस बी आई की वहाँ पे ब्रांच है वो आपको एजुकेशन लोन प्रोवाइड करेगी, दो साल के लिए पूरी फंडिंग करेगी। उसके साथ ही इनका आई सी आई सी आई के साथ भी टाई अप है जो कि आपको पचास लाख तक का लोन आपको प्रोवाइड करेगी, एजुकेशन लोन आपको प्रोवाइड करेगी। अब बात करते हैं यहाँ पे क्या क्या प्लेसमेंट के स्टैट्स हैं। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो इनका जो दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार इक्कीस का बैच था उसमें इनका हाईएस्ट पैकेज 14.50 लैक्स था, मीन्स साढ़े चौदह लाख का आपका पैकेज था हाईएस्ट, और जो एवरेज पैकेज गया था वो 7.5 लैक्स था। आपका प्लेसमेंट परसेंटेज 100%। तो आपको 100 से ज़्यादा कंपनीज यहाँ पे आई थी, साढ़े चौदह लाख हाईएस्ट पैकेज था, साढ़े सात लाख आपका एवरेज पैकेज था, और हाँ प्लेसमेंट जो था वो 100% था। यहाँ पे आप देख सकते हो सेक्टर वाइज प्लेसमेंट भी यहाँ पे मेंशनड, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो देख सकते हो। यहाँ पे मेंशनड है आपका कि कौन कौन से सेक्टर में कितना परसेंट ऑफ प्लेसमेंट हुआ है। अब देखते हैं कौन कौन सी कंपनीज इस इंस्टीट्यूट में आती है। ओके, तो आप देख सकते हो अमेजॉन हो गया आपका, I C I C I, H D F C, PhonePe, Airtel, Marico, Decathlon, Honeywell, I C I C again, ठीक है। ये प्रूडेंशियल है, आई सी आई सी आई बैंक है, केंट हो गया आपका, कंटारी एनालिटिक्स कंपनी है, के पी एम जी भी एनालिटिक्स कंपनी है, O A, Exide, Byju's, Accenture, Adani, Deloitte, Tata. तो बड़ी बड़ी कंपनीज़ यहाँ पे आती है रिक्रूट करने के लिए, काफ़ी अच्छी अच्छी कंपनीज़ आती है।
तो आप इस इंस्टीट्यूट को एक अच्छा ऑप्शन मान सकते हो अगर आप प्लेसमेंट के पर्सपेक्टिव से इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करना चाहते हो तो। ओके, तो ये सारी बातें हो गई पढ़ाई लिखाई नौकरी की। अब बात करते हैं और भी क्या क्या कॉलेजेस में प्रोवाइड किए जाते हैं। तो कॉलेज में आपको जिम का फैसिलिटी अवेलेबल है, आपको हॉस्टल फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल है, काफ़ी अच्छा हॉस्टल है। ओके, इसके साथ ही आपको कैंटीन का फैसिलिटी अवेलेबल है और लाइब्रेरी भी अवेलेबल है जिसमें वाइड रेंज ऑफ बुक्स आपके अवेलेबल हैं। ओके, तो ये सारे फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। रिक्रिएशन एक्टिविटीज़ के लिए आपके अगल बगल मीन्स दोनों कैंपस में आप देख सकते हो। अगर आप Pune कैंपस ज्वाइन करते हो तो अगल बगल आपको घूमने के लिए एम्बी वैली है, लोनावला हो गया, कस्बा गणपति, फिर आपका यहाँ पे लाल महल, पावना लेक, ये सारे जगह है जहाँ पे आप घूम सकते हो अगर आप Pune कैंपस ज्वाइन करते हो तो। अगर आप Harihar कैंपस ज्वाइन करते हो तो चित्रगुड़ चित्रदुर्गा फोर्ट आपका है, काफ़ी सुंदर फोर्ट है ये, ठीक है, यहाँ पे बगल में है। फिर आप देख सकते हो हम्पी। अगर आप एडवेंचरस हो, एडवेंचर एडवेंचर में आपको काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है तो आप डंडेली में जा सकते हो राफ्टिंग करने के लिए। फिर आपका गोकर्णा बीच हो गया, जोग फॉल्स हो गया, तो काफ़ी जगह यहाँ पे घूमने के लिए है कैंपस के अगल बगल। Okay, so definitely if you are in Maharashtra और Karnataka, you are definitely going to enjoy the beautiful places out there. Okay, so this was all about Kirloskar Institute of Advanced Management Studies. एक बार मैं फिर से आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहते हो, अप्लाई कर रहे हो, तो आपको अप्लाई करना हमारे डिस्क्रिप्शन में गए दिए गए लिंक के थ्रू, उससे आपका जो फॉर्म का कॉस्ट है फाइव हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट का आपको डिस्काउंट मिलेगा, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। Okay, so that's all in this video guys. Thank you for watching our video. Please do like, share, comment and subscribe to our channel to get more updates. Thanks for watching once again.